Tarak Mehta का उल्टा चश्मा इस शो में एक और एग्जिट हो चुकी है और वो भी उन्हीं की जिनके नाम पर ये शो है, यानी कि तारक मेहता ने खुद इस शो को कह दिया है अलविदा। अभी तक उन्होंने इसके ऊपर कोई भी लाइट नहीं डाली है और उन्होंने कोई भी इंटरव्यू में जो है उन्हें जब इस शो के बारे में पूछा गया, हमेशा उन्होंने अपनी चुप्पी बनाए रखी। कई बार तो वो इंटरव्यू के बीचों बीच उठकर चले भी गए हैं। लेकिन इस सब के ऊपर अब फाइनली कहीं ना कहीं एक क्लियर एक क्लियर पिक्चर दिखते हुए नजर आ रही है कि आखिर तारक मेहता ने यानी कि Sailesh Lodha ने आखिर क्यों छोड़ा तारक मेहता का उल्टा चश्मा। आप देख रहे हैं Fifafooz, मैं हूं आपकी होस्ट एंड दोस्त वेदांगी कर्णिक। बता दें आपको तारक मेहता का उल्टा चश्मा में टाइटुलर रोल जो है Sailesh Lodha प्ले कर रहे थे। काफ़ी सालों से इस रोल में वो नज़र आ रहे थे, लेकिन पिछले कुछ टाइम से एपिसोड में वो नज़र नहीं आ रहे हैं। वेल, उनको कई बार सवाल पूछने की कोशिश की है पैप्स ने, मीडिया ने, हम जर्नलिस्ट ने, लेकिन हमें कोई भी इसके ऊपर जवाब नहीं मिला है। लेकिन फाइनली अब उनका आने वाला शो जो है इसके ऊपर लाइट डालते हुए नज़र आ रहा है कि पहले ये शो पाँच दिन आने वाला था, ऐसी खबर आ रही थी, लेकिन फिर Sailesh Lodha ने जैसे ही तारक मेहता का उल्टा चश्मा छोड़ दिया उसके बाद उन्होंने कहा क्यों हम पाँच या छः दिन करें, हर एक दिन शो आना चाहिए। वाह भाई वाह शो का नाम है जो बहुत जल्द हमें देखने मिलने वाला है, जिसके ऊपर उन्होंने जो है मीडिया के साथ इंटरैक्ट भी किया है। आपको बता दें हर एक दिन रात नौ बजे ये शो जो है टेलीकास्ट होने वाला है और खुद वाह भाई वाह का नाम जो है Sailesh Lodha ने ही रेकमेंड किया है। और you know उन्होंने कहा कि ये एक्चुअली उनका पहला पहला रिएक्शन था और ये पहला रिएक्शन जब उन्होंने दिया वो एक्चुअली उन्हें इतना पसंद आया, दे बोले कि why not name the show as Wah Bhai Wah, और इसीलिए ये शो का नाम जो है वाह भाई वाह हुआ। अठारह दिनों के अंदर उस शो का पूरा सेटअप और पूरा जो you know जो कुछ भी सेट लगता है पूरी तरीके से सेट डिज़ाइन कर दिया गया। सेटअप जो है अठारह दिनों के अंदर जो है रेडी हो चुका था। और बेसिकली जो प्रोड्यूसर है तारक मेहता का उल्टा चश्मा के, यानी कि असित मोदी ने एक एक्सक्लूसिव कॉन्ट्रैक्ट किया था सारे कास्ट के साथ, जिसके चलते एक टाइम पे वो एक ही शो कर सकते हैं, यानी तारक मेहता का उल्टा चश्मा, उसके अलावा और कोई भी शो नहीं कर सकते। और इसी कारण जो है Sailesh Lodha ने इस शो को छोड़ दिया, क्योंकि वो चाह रहे थे कि उन्हें दूसरा शो यानी वाह भाई वाह करने का मौका दिया जाए। वो दूसरे शो में भी काम करना चाहते थे, एक्सक्लूसिव कॉन्ट्रैक्ट को वो तोड़ना चाह रहे थे, चाह रहे थे कि वो दोनों शोज़ एक साथ करें, लेकिन ऐसे सामने खबरें आ रही है कि आ, उन्हें इस चीज़ के लिए मना कर दिया, जिसके चलते काफ़ी ज़्यादा गुस्सा आ गया शैलेश शैलेश को और शैलेश जी ने जो है इस शो को छोड़ दिया। और अब उन्होंने जो है इसके ऊपर कोई भी टिप्पणी देना बंद कर दिया है, इसके ऊपर कोई भी कमेंट करना बंद कर दिया है शो के बारे में, और स्पेशली शो क्यों छोड़ा इस सवाल का जवाब वो नहीं देते। लेकिन वाह भाई वाह को लेकर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड है। हर रात नौ बजे आने वाला है ये शो। कितने एक्साइटेड हो वाह भाई वाह के लिए? Let me know in the comments. I will see you soon.